जराम जी की दोस्तों आपका दिन सुब हो मंगल मैं हो प्रभू से यही कामना है सभी बड़ों के चर्णों में प्रणाम और छोटों को धीर सारा प्यार आज मैं फिर से आपके समख सुपत्ते तुआ हूँ विवाह का महरत लेकर 2024 में आप कब करे विवाह ताकि आपका विवाह सुप रहे देखो आजकल जो है मैं बहुत केश देखता हूँ जो मेरे पस कुंडली आती है कि आपस में लड़ाई जगड़े और पती-पत्नी के वादविवाद बहुत बढ़ते जा रहे है इसलिए सबसे पहले तो आप अपन इंदगी परेशान रहेंगे लेकिन आपका विवाह धंक से नहीं चलेगा अगर आप चाहते हो कि आपका विवाह सुगद हो आपको किसी प्रकार की कोई समस्य ना है आपका जीवन मधूर में रहे और विवाह की संबंद आपके बहुत अच्छे रहे तो उसके लिए आप जो है विवाह सुग मोरत पर करें आई अब वीडियो को आरम करते हैं जो जा तक पहली बार मेरी वीडियो देख रहें कि पर मेरे जैनल लाइक करें शेयर करें और सस्क्राइब अवश्य करें ताकि इससी तरीके की यूसफूल जानकारी उन्हें मिलती रहे दोजर चोबिस में जुलाई महा से मैं आपके मोहरत बता रहा हूं जुलाई में आपके जो सुब मोहरत है विवाह के वह बहुत ही सुब मोहरत है दिन्नांक 9 को 11 को 12 को 13 को 14 को और 15 को फिर उसके बाद अगस्त सितंबर अक्टूबर इन तीन महीनों में कोई विवाह का सुब मोहरत नहीं है कोशिश कीजिए कि इन महीनों में आप विवा ना करें अब बात करते हैं नौंबर महा की नौंबर महा में जो विवा के आपके सुब महरत रहेंगे वो रहेंगे दिननांक 12, 13, 16, 18, 22, 23, 25, 26, 28 और 29 वर्ष का अंति महीना यानि दिसंबर महा में अगर आप विवा करना चाहते हैं तो उसके अतिसुब महरत हैं दिननांक 4, 5, 9, 10, 14 और 15 हैं एक जरूरी सुचना अगर किसी का विवाएक संबंद वास्त में खराब चल रहे हैं तो संस्तान का संपर्ख सुत्र आपको नीचे दे दिया जाएगा आप वहाँ से अपनी कुंडली के लिए जो भी जरूरी परामर्स हैं जिससे आपका विवाद ठीक हो सके ऐसे उपाए हमसे प्राप्त कर सकते हैं जै राम जी की जै श्री राम